नमस्कार दोस्तों, माई चैनल DC Education में आप सबका स्वागत है, इस वीडियो के माध्यम से Biology, Biology यानि जीव विज्ञान से संबंदित प्रश्णों का अध्यन करेंगे, ये आपके आने वाली प्रतियोगी परिछाओं जैसे SSC, Railway, NTPC, GroupD, UPSC, आद इक्जान्स के लिए इतमात पोर है, दोस्तों जो मेरे चैनल पे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों को सेर करें, ताकि मैं जो भी वीडियो अप्लोड करूँ उसका notification आप लोगों तक पहुंच जाए, दोस्तों इस सीरीज के जिसने पिछले वीडियो नहीं देखे हैं, तो मेरे चैनल के प्लेइलिस्ट पे जाके देख सकते हैं, आईए दोस्तों अध्यन करते हैं, Question number first, जब चीटी काड़ती है, तो वे अंता छेपित करती है, ये अंता छेपित करती हैं, दोस्तों फार्मी कमल, क्या करती हैं, फार्मी कमल, निरसंस प्राली, निरसंस प्राणी हैं, यानि ह्वेल, कौन सा दोस्तों, ह्वेल, अगला कुशन है, हिरदय, फेफडा, यक्रत, व्रक, यानि किड्नी में से वह भाग जो शरीर ताप को नियंतित करता है, ये ताप को नियंतित करते हैं, दोस्तों, फेफडा, याडि लंग्ज, सामाने मानो, शरीर का ताप करम होता है, ये आउस्तन, 98.6 डिग्री फार्ने हाइट, कितना होत दस के लिविन होता है, बोडी का टमप्रेचर, अगला कुशन है, अगला कुशन कह रहा है कि मानो के सरीर का सामाने ताप मान होता है, 37 डिग्री सेंटिग्रेट, निमलिखित कतनों पर विचार करें, फीता क्रमी, टेप वार्म, उभै लिंगी हैं, सही है, गोल क्रमी, होता है, सही है, गिनी क्रम, इने लिड है, गलत, एक और दो और तीन, तीनों सही है, अगला कुशन है, अगला कुशन है, घट परणी, अमर बेल, घट परणी, अमर बेल, ब्लेडर, वर्ड, सूरज मुखी में से परजिवी पौदा है, यह है दोस्तों, अमर बेल, अमर बे पौधे की भात पौधा मिलता है यह मिलता है दोस्तों तना काटने से अगला कुशन है निम्देखित पादपों पर विचार कीजिए बोगेन, वीलिया, कारनेशन, कोको, अंगूर इन में से वह पादप जो इस्तंब करतंद्वारा प्रतिवर्दित किये जाते हैं यह चारों किए जाते हैं दोष्तों मोगेन वीलिया कारनेशन कोको अंगूर अगला खुसर्ण है निमलिखित कतनों पर विचार करणा है मुसम्मी के पउधे का प्रवर्धन कमल वंद तकणीक द्वारा होता है सही है चमेली के पौधे का प्रवर्धन दाव दाव तकनिक द्वारा होता है सही है एक दो दोनों कथन सही है अगला खुशन है अगला खुशन है मानो मस्तिस का वाभाग जो मानो मस्तिस का वाभाग जो निगरण उल्टी का नियमन केंद्र है यह दोस्तों मेडुला संगेटा निमलिखीत कथनों पर भिचार कीजिए कथन एक आधन बी यनी कारण ए कफन ए क आर स्मेश्मित्र आउन रहात है स्ट्य प्रकास में सरीर में मेता टोनीन का उत्पादन अधिक होता है और सरीर के जोडों में गठिया रोग अर्थ्राइटिस होता है यूरीक अमल के जमाओ के कारण जोडों पर दोस्तों यूरीक अमल जम जाने के कारण अर्थ्राइटिस हो जाता है जिसको हम कहते हैं गठिया रोग अगला कोशन है मिलावटी सरसों के तेल में पके भोजन को खाने वाले लोगों में होने वाली खतरनाक ड्रापसी का कारण है जैसा की भारत में हुआ ये है दोस्तों शरसों के तेल में आर्मी मोन तेल की मिलावट सरसों के तेल में साइनाड अंस उजाला रंग करने वाली मिलावट आदी जहां एक कोशिका के रूप में उत्पन होता है और ऐसे निर्दई लोग का रूप धारन कर लेता है जिससे प्रतिवर्स लाखों लोग मौत के घाट उत दिये जाते हैं पर विज्ञानिक धैरपूरक इसके रहस्यों का उध्गाटन करने में लगे हैं और इनके विरुद्ध संगर्स एक नाटकी मोड पर पहुच गया लगता है के विरुद्ध युद्ध में नई खोजें स्रेश्टर चिकित्सा के लिए विश्वास और आसा का स उपयोग एक नई परिस्थित की इको सिस्टम मित्र तकनिकी है जिसकी कैंसर उपचार में बड़ी संभावनाएं हैं इस तकनिकी में एक पौधे की निचोड का उपयोग करते हैं ये पौधा कौन है ये पौधा है दोस्तों पार्थी नियम पार्थी नियम पौधा है अग मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग है यह प्लीहा प्लीहा जो है मलेरिया से प्रभावित अंग है जिसको हम तिल्ली कहते हैं अगला कुशन है प्लाजमोडियम पर जिवी की वाहक है यह है दोस्तों मादा मच्छर प्लाजमोडियम पर जिवी की वाहक है मादा मच्छर म मख्खी जू में से प्लाजमोडियम पर जीवी का वाहक है यह है दोस्तों मच्छर मलेरिया तता डेंगू में जुआर मच्छर की काट मानो प्रजात तता मच्छर मच्छर प्रजात में से उभैनिस्ट नहीं है यह नहीं है दोस्तों मच्छर प्रजात इसकरवी डेंगू नी प्लेटलेट्स की कमई हो जाती है यह प्लेटलेट्स को डाउण कर देता है। पीला बुखार होता है यह प्यालता है बुखार होता है हिंडीज। एजिप्टी से एजिप्टी जाति के मच्छरों से वह विज्ञानिक जिसने ये खोज की कि मलेरिया प्लाजमोडियम नामक पर जीवी से होता है ये थे दोस्तों सर रोनाल्ड रास सर रोनाल्ड रास अगला कुशन है मलेरिया कालरा और जोएंडिस में वह रोग जो प्रोटो जोवा द्वारा होता है ये है दोस्तों मलेरिया एक जीव के संपूर संजीन सभी जीनों की महत्पूर्टा का अनुकर्मण वर्ष 1996 में पूरा हुआ था वह जीव था ये था दोस्तों प्लाजमोडियम वाई वैक्स मच्छरों द्वारा संचारित प्रोटो जोवा रोग है गलत प्रतेग नेत्र गुआ पीड़ा डेंगू का लच्छन है नहीं तोचा पितिका नाक से रक्त इस्तराव डेंगू के कुछ लच्छन है तीसरा सही है अगला कुश्चन है मलेरिया के संबंद में सत्यक अथन है ये मच्छरों द्वारा फैलाई जाती है ये दलदली छेत्रों में अधिक तर होती है तता इसके इलाज में क्लोरो क्वीन का उप्योग किया जाता है अगला कुश्चन है भारत में मलेरिया के 65% रोगियों के लिए उत्तरदाई है ये उत्तरदाई है दोस्तों पी वाई व ताइगर मच्छरों द्वारा संचालित नहीं होता है ये नहीं होता है दोस्तों जापानी इनसे फ्लाइटिस इन्थो फोविया का डर है ये दोस्तों पुस्पों का हाइडरो फोविया होता है ये होता है दोस्तों विसाड़ों के द्वारा हाइडरो फोविया होता है विस वाला रोग है यह है दोस्तों मेनेंजाइटिस यह कौन सा रोग है मेनेंजाइटिस मानो शरीर में उर्वी का फीमर सबसे लंबी होती है सबसे लंबी होती है है जा रोग जिवांड के द्वारा होता है है यह बैक्टिरिया द्वारा नहीं होता है दोस्तों वाइरस के द्वा के द्वारा होता है है अधलीट-फूड रोग विशॉंड के द्वारा होता यह यह नहीं होता है दोस्तों है जा के ही business होता है uis Drive on 262 उपरेक्तमेंट से स्टनन एक और दो सही यह अगला कुक्शन है भारत में जन्मे प्रतेक काा थोहंडे्ड सिस्यों में एक अतिशार से मर जाता है जिसका थोटा वाइरस कौंसाओर है दोस्तों रोटावाइरस एक है सिलिकासिस एक है फेव्डे संबंधी विमारी ये स्थे हैं फेव्डे संबंधी बीमारी विमारी सही सुमेलित करना है रक्त अलबता यानि एनिमिया लोह तत्त की कमी लोह तत्त की कमी हो जाती है इनिमिया यानि रक्त अलबता गलागोटू ग्वाइटर आयोडीन की कमी के कारण क्या हो जाता है दोस्तों ग्वाइटर रताउंदी यानि नाइट blindness यानि vitamin A की कमी से होता है इसके कारण होता है दोस्तों vitamin A की कमी से greater रोग हो जाता है vitamin A की कमी से night blinders या रतवंधी हो जाती है berry berry यानि vitamin B की कमी से berry berry नामक रोग हो जाता है घहिंगा रोग हो जाता है दोस्तों आयोडीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है घेंगा रोग हो जाता है आयोडीन उन बीमार बेक्तियों को दी जाती है जो पीडित होते हैं ये होते हैं दोस्तों घेंगा से घेंगा रोग से जो पीडित होते हैं उन्हें आयोडीन दी जाती है उन देशों में जहांके लोगों का मुख खाद्यान पालिस किया हुआ चावल है लोग पीडित हैं यानि पालिस किये हुए चावल में बी यानि विटामिन बी नहीं होता है विटामिन बी ना होने के कारण उनको कौन सा रोग हो जाता है बेरी बेरी रोग हो जाता है बीमारी पता करने के यंत्र यान है यह है दोस्तों magnetic resonance imaging magnetic resonance imaging अगला question है अगला question है BMD परिछण किया जाता है पहचान के लिए यह किया जाता है दोस्तों osteoporosis osteoporosis यह हड्यों की बिमारी है osteoporosis यानि BMD इसका परिछण osteoporosis यानि हड्यों की जांच के लिए किया जाता है BMD परिछण किया जाता है इस्थिर इस्थिर अस्ति रंदरता है तो अस्ति रंदरता है तो BMD परिछण का पूर्ण रूप है bone mineral density bone mineral density अगला question है जो मनुस यह नहीं समझ पाता कि कब उसे भोजन करना है करना रोग देना चाहिए वह पीडित है यह पीडित है दोस्तों bulimia bulimia नामक रोग से पीडित है उसको यह नहीं पता चलता है कि कब खाना बंद करना है भोजन विसाकता का कारण होता है यह होता दोस्तों Salmonela bacillai Salmonela bacillai अगला कुशन है अगला कुशन है अर्ग टास अर्ग टाप पय अर्ग टाप तो पय उप्भोग होता है यह होता दोस्तों संदूसित अन के कारण संदूसित अन के कारण इटाई इटाई रोग होता है यह कैडिमियम के दीर कालेन विसाकतन से होता है सरीर में वह इस्थित जिसे कैंसर कहते हैं सेलों के अनियंत्रित बहुगुणन होना यानि सेलों का अनियंत्रित बहुगुणन होना इससे स्वस्थ सेलों का दम घुटना और अंतता रोगी की म्रत्त हो जाना अगला कुशन है फे निल की टोन में उपापाच्चय की जन्मजात भूल का एक उधारण है इसे भूल से निर्देश है इंजाइम के वनसागत अभावका एक बेक्ति जो फे निल की टोन यूरिया रोग से प्रभावित है उसमें ये है दोस्तों मस्तिस्क जड़ता की इस्थित उत्पन हो जाती है उसमें मानसिक जड़ता की इस्थित उत्पन हो जाती है एक बेक्त जो फेनील, कीटोन, यूरिया, रोग से प्रभावित है उसमें किसकी कमी हो जाती है उसमें मानसिक जड़ता की इस्थित उत्पन हो जाती है अगला कुशन है याद कोई मानवी रोग विश्व के ब्रहत छेतर में फाइलता है तो उसे कहते हैं पेडेमिक क्या कहते हैं दोस्तों पेडेमिक डीपीटी का टीका दिया जाता है डिप्थीरिया कूकर खांसी टिटनेस से सुरच्छा हित डीपीटी का टीका डिप्थीरिया कूकर खांसी टिटनेस से सुरच्छा हित दिया जाता है तिरतियक्त प्रतिजन DPT बच्चों को दी जाती है, रोहिडी कूकरखासी टिटनेस से बचाओ के लिए, DPT का काम नहीं आता, पोलियो में DPT काम नहीं करता है, नौजाद सिस को ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन लगाई जाती है, कूकरखासी टिटनेस डिप्ठीरिया रोगों स प्रतिरच्चित करने के लिए, विसान जनित बीमारिया हैं, यह हैं मम्स, रेविज और हरपीज, एडस, डिप्ठीरिया, हैजा, काली खासी में सेवा, रोग, जिसका कारक जिवाण नहीं होता है, यह है दोस्तों एडस, क्या है एडस, बलू बेवी, बलू बेवी नामक प में नाइट्रेट के अधिक विद्दिमान होने के कारण बहु चर्चित बबल बेरी रोग ऐसा इसलिए इसलिए कहलाता है क्योंकि रोग ग्रस्त सिसु का उफचार जर्म रहित प्लास्टिक के बुलबुले में किया जाता है अगला कुशन है बुलू वेवी सिंड्रोम बुल लोवीन की अधिक्ता से शरीर में मिठे मोग लोवीन की अधिक्ता से बुलू वेवी सिंड्रोम नामक बिमारी हो जाती है चिकित्सिकी भासा में गोल्डन आवर का संबन्द है ये हिर्दया गात से बीटा ब्लॉकर एक अवसधी है घृदया गात से बचाने के लिए कुण सा आउस्यं स्सक्राइब करने के लिए आवश्यक है पोटैसीयम पोटैसीम अल्पता से संबंदित धैं निम्ण रक्त चाप यह मूत्र में ईलबुमीन आ रहा है तो समभवना होती है या गर UA रहा है तो ऐसे में किड्नी के फेल हो जाने पी लंबे समय तक उपवास रहने का सरवाधिक प्रभाव शरीर के जिस अंग पर पढ़ता है वा है यानि किड्नी यानि गुर्दे गुर्दे पर अतधिक दिन उपवास रहने पर किस पर प्रभाव पढ़ता है गुर्दे पर ब्रक यानि किड्नी से मूत्र की मात्रा का निस्तारण नियंत्रित होता है यह हार्मोन्स कौन है यह है दोस्तों ADH द्वारा अगला कुशन है सोमेलित करना है और्सेनिक 74 इसका उपचार किया जाता है दोस्तों टूमर की पहचान करने में कोबाल्ट सिस्टीन ये कैंसर के उपचार में उपयोग किया जाता है आयोडिन 131 यानि 131 ये किया जाता है दोस्तों उपचार इसका थाइराइड गरंत सक्रीता के लिए सोडियम 24 ये रक्त बितिकरम के लिए किया जाता है अगला कुशन है अगला कुशन है टूमर की पहचान हेत प्रियोग्त रीडियो धर्मी समस्थानिक है यह है दोस्तों आरसेनिक 74 सुमेलित करना है कोबाल्ट सिस्टी का उप्योग शरीर के अंतरंग के अरवुद का उपचार किया जाता है आयोडीन 131 थाइराइड अरवुद का उपचार किया जाता है फासफोर 32 स्वैत रक्तता का उपचार किया जाता है गोल्ड 198 कैंसर उपचार में किया जाता है अगला कुशन है मानो के सरीर में रक्त प्रवा की गतिक के मापन में उप्योग किया जाता है यह किया जाता है दोस लिकीमिया विमारी के रोग थाम के लिए प्रियोग किये जाने वाला रीडियो समस्थानिक है यह दोस्तों फासफोरो 32 कोबाल्ट सिस्टी रक्त कैंसर यानि लिकीमिया विमारी के रोग थाम के लिए किया जाता है ओकोजीन संबंदित है ये संबंदित है दोस्तों कारक रोग से किस से संबंदित है कारक रोग से कोबाल्ड सिस्टी आम तवर पर विक्रिणड चिकित्सा में प्रियुक्त होता है क्योंकि ये उतसरजित करता है ये उतसरजित करता है प्यारे मित्रों गामा किरणे त्यूमर स सूचित करने में प्रियुक्त रीडियो समस्थानिक है यह एक प्रकार का कैंसर हैं जिसमें आसाधान बढोत्री हूती है ये आसाधान बढ़ोत्री होती है दोरतों स्वायत रक्त यानि WC कोशिकाओं की संख्या में अनियंत्रित ब्रद्धी होती है अगला कोश्चन है तीबरतायों प्रियुक्तता के आधार पर करक रोग उत्पन कर सकता है तथा इसका उपचार भी करता है ये करता है दोरतों आय होमोफीलिया एक अनवांसिक रोग है जिसका वहन इस्तिरिया करती है वहन का काम इस्तिरिया करती है और जो प्रकट पुर्षों में होता है ये प्रकट कहां होता है पुर्षों में वाहक का काम करती है इस्तिरिया और ये प्रकट पुर्षों में होता है हीमोफीलिया अगल एक प्रकार का अन्वांसरी क्या है दोस्तों ये अन्वांसरी विकार है रॉइल हीमोफिलिया टैばい पूति तंतुमयता और हैपर्टेंशन में से अन्वांसीक रूग लिंग्स सहलगन है यह है दोस्तों royal hemophilia royal hemophilia एक genetic बिमारी है कैसी बिमारी है दोस्तों genetic बिमारी है पीडी दर पीडी ये transfer होती रहती है hemophilia hemophilia एक अन्वांसिक विकार है जो उत्पन करता है ये उत्पन करता है रक्त का इसकंदन ना होना रक्त का इसकंदन ना होना इसमें दोस्तों जिसको hemophilia होती है तो इसमें clothing नहीं होता है रक्त का थक्का नहीं जमता है अगर hemophilia से रोगी कट जाए तो खोन बराबर बहता रहता है यानि रक्त इसकंदन नहीं होता है hemophilia tuberculosis cancer तता पेचिस में से वह ब्याधि जो अन्वांसिक है ये है दोस्तों hemophilia hemophilia एक genetic रोग है अन्वांसिक आप व्यवस्था है down syndrome hemophilia एवं दांत्र कोशिका अरक्त तक्ता ये सभी दोस्तों अन्वांसिक है down syndrome भी अन्वांसिक है genetic है hemophilia भी genetic है तांत्र कोशिका अरक्तक्ता ये भी genetic है आगला कोशन वहाँ जो लिंग गुड़सुत्र में विद्धिमान आप्रभावी जीन के निस्पीडन से उत्पन होता है ये होता है दोस्तों पेची दुस्पोषण सेरे ब्रल सेरे ब्रल पॉलसी एक मस्तिस्क संबंदी विकार है जो सामानता पाया जाता है ये छोटे बच्चों में किसमें पाया जाता है दोस्तों छोटे बच्चों में अलजाइमर रोग में मानव सरीर का जो अंग प्रभावित होता है वा है मस्तिस्क यानी ब्रेन अगला कुशन है अगला कुशन है हाल ही में विज्ञानिकों ने उस प्रोटीन की खोज कर ली जो मस्तिस्क के खतरनाक रोग अलजाइमर को उत्पन करता है वा प्रोटीन है वह प्रोटीन कौन सा है यह है दोस्तों इमिलाइड प्रीकरसर प्रोटीन इमिलाइड प्रीकरसर प्रोटीन अगला कुश्चन है हानिकारक विक्रणों से सबसे कम सुप्रभाब अंग है यह है दोस्तों ब्रेन यानि मस्तिस्क अगला कुश्चन है मनुस्त के अंगों में हानिकारग विक्रणों से सरवादिक सूप प्रभाव है यह दोस्तों आख कौन है आख पोलियो का वाइरस सरीर में प्रवेश करता है दूसित भोजन या जल से दूसित भोजन या जल से हमारे सरीर में पोलियो वाइरस सरीर में प्रवेश करता है पोलियो का कारण क्या होता है विसाड ये पोलियो वाइरस से फैलता है किस से फैलता है दोस्तों वाइरस से पोलियो के टीके की खोच की थी जौन साल्क ने पोलियो के टीके की खोच की थी साल्क टीका संबंदित है यह दोस्तों पोलियो से वह बिमारी जिसके लिए ट्राइवेलेट के स्थान पर बाइवेलेट ओ आरवी देने का निर्णे भारत सरकार ने लिया था यह थी दोस्तों पोलियो एथलीट फुड की बीमारी है यह है दोस्तों एक फंगस फफूंद यह एक बीमारी है फंगस ब्रेन की बीमारी को पहँचाना जाता है ब्रेन की बीमारी को पहँचाना जाता है दोस्तों EEG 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 से जिस अंग की कारपनाली प्रकट होती है वो है ब्रेन यानि मस्तिस्क पेथो जीन जो सामान जुखाम के लिए उत्तरदाई है ये रेनो वाइरस ये दोस्तों रेनो वाइरस के द्वारा फैलता है रेनो वाइरस विसान संक्रमित कर सकते हैं ये कर सकते हैं दोस्तों जिवाड़ूं को कवकों को तथा पादपों को खुजलाने से खाज मिटती है क्योंकि इससे कुछ तंत्रिकाएं उद्दिप्त होती है जो मस्तिस्क को प्रत हिस्टामीन रसाइनों का उत्पाद बढ़ाने का निर्देश देती है अगला कोशन है एनो इसमिया कहते हैं एनो इसमिया कहते हैं घ्राण सम्वेदना की कमी को घ्राण सम्वेदना की कमी को एनो सीमिया कहते हैं डाउन सिंड्रोम एक अनुवानसिक विकार है कैसा है दोस्तों अनुवांसिक विकार है यानि जेनेटिक है जो होता है गुड़ सोत्रों की संख्या में परिवर्तन के कारण ये किस्से उत्पन होता है गुड़ सोत्रों की जनसंख्या में परिवर्तन होने के कारण यक्रत रोग हेपेटाइटिस B का कारक है यह है दोस्तों DNA वाइरस DNA वाइरस डी आक्सी राइवो न्यूकलिक एसिड डी आक्सी राइवो न्यूकलिक एसिड DNA का फुल फार्म होता है Hepatitis B की बीमारी होती है ये होती है प्यारे दोस्तों वाइरस के द्वारा किसके द्वारा होती है वाइरस के द्वारा Hepatitis रोग से मनुस्थ शरीर का सीधा प्रभाव होने वाला अंग कौन सा है लीवर Hepatitis यानि ये प्रभावित अंग है लीवर Deptheria Malaria Higa Hepatitis में से वह रोग जो वाइरस द्वारा फाइलता है ये है दोस्तों Hepatitis Hepatitis वाइरस से फाइलता है सलफा दवाईया कारगर है ये कारगर है दोस्तों जिवाणों द्वारा होने वाली बीमारियों के लिए अगला कुशन है यच्मा और कुष्ट दोनों की चिकिस्सा के लिए उप्यूक्त है ये उप्यूक्त है दोस्तों Eminosacilic Acid अगला कुशन है बिस्वास्त संगठन डबलू एच ओ के अनुसार आज के समय में सरवादिक संख्या में लोगों के प्राण लेने वाला रोग कौन है ये च्छमा यानि टीवी ट्यूबर कुलोशिष अगला कुशन है प्रतिवर्स पांच लाग भारती एक रोग से मरते है वो है रोग यानि च्छाय रोग टीवर कुलोशिष अगला कुशन है इसको तपेदिक भी कहा जाता है अगला कुशन है जिवाडों से उत्पन होता है जिवाडों से उत्पन होता है दोस्तों तपेदिक यानि ये बैक्टीरिया से होने वाला रोग है तपेदिक टीवर कु ये रोग का कारण है दोस्तों बैक्टीरिया ये किस से फैलता है जिवान यानि बैक्टीरिया के द्वारा फैलता है सही सुमेलित करना है स्वाफ प्रतिरच्छी रोग है ये है दोस्तों संधिवाद संधिसोद संधिवाद संधिसोद पामा रोग है ये है दोस्तों चिन चड चिंचडी मांसिक रोग है मनोविदलता च्छाय रोग यानि टीवर कुलोसिस के परिच्छण है तो विशिष्ट परिच्छण है यह है दोस्तो मैटाक्स का परिच्छण सुमेलित करना है खैरा खैरा यह पाया जाता है जस्ते की कमी से इनिमिया लोहे की कमी से और ग्वाइटर आयोडेन की कमी से इसकरवी बिटामिन सी की कमी के कारण होता है अगला कुछ्छन है टिटनेस नामक रोग हो जाता है यह हो जाता है दोस्तों लगजमा नाम से जाना जाता है मिनी माता ब्याद जिस धात की हानिकारक मात्रा के कारण हुई है वहा है दोस्तों पारा यानि मरकरी अगला कुश्चन है मिनी माता ब्याधी का मुख कारण है पारद यानी विसाकता जापान में वर्स 1903 में मिनी माता ब्याधी हुई थी उन मचलियों को खाने से जो संक्रमित थे ये थे पारद द्वारा प्लेग और पीत ज्वार मलेरिया डेंगू में से संक्रमित मचल के काटने से नहीं होता है ये प्लेग मचल के काटने से नहीं होता है इलरजी के कारण होता है अस्थमा की विमारी होती है यद एक बेक्त केवल दूद अंडा और रोटी का आहार करता है तो उपियोग हो शकता है क्योंकि दूद और अंडे और प्रोटी में यानि इसकरवी यानि बिटामिन शी नहीं पाया जाता है आम पपीता आमला तता बेर में से इसकरवी रोग के इलाज में उपयोगी है आमला यह उपयोगी है दोस्तों आमला अगला कुशन है रच्छा अनुसंधान विकास संगठन डियारडियो ने लुकोस कीन लुकोस कीन नामक एक औसदी विक्सित की है इसका इस्तेमाल किया जा रहा है यह किया जा रहा है दोस्तों लिकोडर्मा के इलाज के लिए लिवकोडर्मा अगला कुश्चन है हीमोफीलिया हीमोफीलिया अनुवांसिक रोग है यानि जेनेटिक रोग है डायवेटीज हार्मोन की गलवडी के कारण डायवेटीज हो जाता है रिकेट्स हीन हीनता जन्रोग रिकेट्स क्या हो जाता है यह हीनता जन्रोग है रिंग वार्म कौन सा है कवकी संकरमण है यह कवक यानि फंगी के कारण हो जाता है सुमेलित करना है निमोनिया निमोनिया यह हो जाता है दोस्तों को नंग प्रभावित करता है फेफड़े को निमोनिया लंग्स को प्रभावित करते हैं मुतियाविंद यानि आग को प्रभावित करते हैं पीलिया यानि यक्रत यानि लीवर को प्रभावित करते हैं अगला मेरेस्क सोद यानि ब्रेन मस्तिज को प्रभावित करते हैं, रेवीज यानि प्रोटीन की कमि के कारण क्वासिओर और रूकर होगण होता है वा हुआ है PROFESSOR B , твор Amish Manor exposing meCH Panoda फैलता है दोस्तों चुहे के दौर रेवीज यानि कुत्ते के द्वारा होता है इसमें कुत्ते के काटने से यानि पानी से डर लगने लगता है इसमें रेविज नमक बीमारी हो जाती है टेप वार्म यानि शूर शूर द्वारा हो जाती है पोलियो विशाण यानि बैक्टिरिया के द्वारा होती है अगला कुछन है गोल द्वारा यानि हो जाती है टीवी टीवी किस से फैलती है जिवाड यानि बैक्टिरिया के द्वारा पानी द्वारा कालरा हैजा हो जाता है संपर्क से यानि सिफलिस सिफलिस नामक विमारी संपर्क से हो जाती है घाव द्वारा टिटनेस घाव द्वारा टिटनेस अगला कु फंगी से होता है एड्स यानि विशाण वाइरस से होता है गंजापन गंजापन यानि कवक से होता यानि फंगी से सही सुमेलित करना है वरनांधता हीमोफीलिया दांत्र कोशिका अरतकता यानि आनुवांशिक यह कैसे हैं जेनेटिक हैं आनुवांशिक हैं निमलेकित रोग छोटी माता और चेचक उप्रिक्ट में से भारत में उन्मूलन हो चुका है यह हो चुका है दोस्तों चेचक का भारत से उन्मूलन हो चुका है अगला कुशन है अगला कुशन है सुमेलित करना है प्लेग यानि पिसुओं के काटने से फैलता है पिसुओं के काटने से प्लेग नामक बिमारी हो जाती है फाइल एरिया मच्छरों के काटने से होता है बेरी बेरी बिटामिन बी की कमिशे यानि बिटामिन बी की कमिशे होता है किसको प्रभावित करता है दोस्तों आतों को इंटेस्टाइन निमोनिया यानि फेफडों को प्रभावित करते हैं निमोनिया किसको प्रभावित करते हैं फेफडे को आब इंदुकता एक बीमारी है यह दोस्तों आख की किसकी बीमारी है आख की मायपिया दोस है नेत्र का कि निकट द्रस्ट दोज को ठीक किया जा सकता है यानि निकट द्रस्ट दोज आउतर लेंस द्वारा ठीक किया जा सकता है क्योंकि इसमें नेत्रिका लेंस नेत्रिका त्रिज्या की फोकस दूरी क्या हो जाती है यानि त्रिज्या बढ़ जाती है बढ़ जाने के कारण पास की वस्त तो दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्त नहीं दिखाई देती है तो इसको आउतर लेंस यानि निकट द्रेश्ट को आउतर लेंस द्वारा दूर किया जा सकता है दूर द्रेश्ट को उतर लेंस के द्वारा दूर किया जा सकता है वो दूर द्रेश्ट में होता क्या दूर की वस्त दिखाई देती है पर पास की वस्त दिखाई नहीं देती है इसमें क्या होता यानि वकरता तिरज्या यानि घट जाती है वकरता तिरज्या घट जाने के कारण फोकस दूरी बढ़ जाती है दूर की वस्त दिखाई देती है बट पास की वस्त दिखाई नहीं द अगला कुशन है दुर दुर्श्ट दोस में पास की वस्तुओं को देखने में कठिनाय होती है दुर की तो वो इस पस्ट देख लेता है आँख का वाभाग जिसमें अंद विंदु याद पीत विंदु पाये जाते हैं यानि द्रस्ट पटल अगला कुश्चन है रेटीना अप ब्रद्ध है अगर मस्तिस्क पस्च की मनुस्त की आँख में प्रकास तरंगें इस नाईव उद्वेगों में परिवर्तित होती हैं ये दोस्तों अच्छ पट यानि रेटीना पर जदि आँख का लेंज अपारदर्सी हो जाए तो आँख का रोक कहा जाता है ये कहा जाता है दोस्तों मोतिया विंदु ब्रांड इस्पेक्ट्रम आउसधी है ये है दोस्तों क्लोरेम फेनिकल सुची फर्स्ट को सुची सेकेंड के साथ मिलान करना है एट्रोपीन यानि तारा विसफारक इथर इस्थानी संग्याहरण नाइट्रो गिल्सरीन हिर्दैक की तक्लीफ पाइरे थ्रियन मच्छर नियंत्रण अगला कोशन है मानव आँखों की पुतली जिस एल्क लाइड के आती तनुबिलियन से फाइलाई जाती है वो है ये है दोस्तों एट्रोपीन निंद्रा रोप इसलीपिंग सीकनेस नामक भीमारी होती है ये होती है दोस्तों ट्रेपैनो सोमा नामक एक कोशकी जिवाण से इसलीप एपनिया एक भयंकर निंद्रा दोश है जिसमें लोग निंद्रा में बार बार थोड़ी थोड़ी देर के लिए श्वास बादित होता रहता है एड्स का संचार होता है एड्स का संचार होता है दोस्तों लैंगिक संभोग से रक्त दान से और अपरा प्लेसेंटा के संपर्क से प्लेसेंटा या रक्त से या लैंगिक संभोग से इन कारण से एड्स फैल सकता है मच्छरों और अन रक्त सूचक कीटों से नहीं फैलता है अगला कुछन है HIV AIDS रोग नहीं फैलता है मच्छर के काटने से नहीं फैलता है एक रोग ग्रस्त मानों सरीर की निम्न अवस्थाओं पर विचार कीजिए सूजे हुए लसिका पर्व रात्री में पसीना आना इसमनती का लोब वजन का घट जाना इसमें AIDS के लच्छन है यानि ये चारो AIDS के लच्छन है सूजे हुए लसिका पर्व और रात्री में पसीना आना इसमरती का लोब होना वजन का घटना ये चारो यानि AIDS के कारण है अगला कुछन है निम्न कथन पर विचार कीजिए कथन A यानि AIDS में विशिष्ट रच्छा प्रनाली संभावित हो जाती है सही है यानि AIDS में T-Lymphocides पूर्टिया नस्ठ हो जाते है आर भी सही है और एक दोसरे की विवेचना भी करते है HIV द्वारा होने वाला रोग काउन है AIDS AIDS कारण है वाइरस विसाड़ यह किस से फैलता है वाइरस विसाड़ से AIDS विसाड़ में होता है RNA प्लस प्रोटीन क्या होता है दोस्तों RNA प्लस प्रोटीन RNA का फुलफार्म होता है राइवर नूकलिक एसिड DNA का होता है डी आक्सी राइवर नूकलिक एसिड AIDS के लिए उत्तरदाई विसाड उधारण है यानि रे्ट्रो विसाड़ का किसका है दोस्तों रेट्रो विसाड़ का चिकन गुनिया यक्रत सोध और ह आई वी एड्स उप्रोक्त विमारियों में से वह जो टैटू बनवाने के दौशन है, यह संचारीत होती है दोस्तों HIV AIDS और यक्रत सोद एक दो और तीन अगला कोशन है वह प्रभेद जो भारत में प्रभावी है HIV एड्स यानि संचिप्त रूप है एक वाइड इम्यूनो डिफिशन्सी सिंड्रोम यानि एड्स का फुल फार्म है अगला कोशन है एड्स वाइरच एड्स थी थार्ड की खोज की थी यह की थी दोस्तों रावर्ट गेलो ने एड्स विसाड के लिए सबसे ज्यादा आजमाई गई दवा है यह है दोस्तों जीडो वूडीन जीडो उडीन एलीसा परिछण किया जाता है एड्स के परिछण में एड्स की जांच के लिए एलीसा परिछण किया जाता है अगला कोशन है बायो बायो लोजिकल री सरफेसिंग एक अधुनिक सल तक्निकी है जिसके द्वारा उपचार करते हैं घुटनों कंदों नितंबों एंडी जैसे कसीर की प्राणियों के सरीर के जड़ों को अगला कुशन है जापानी इंसे फ्लाइटिस का कारण होता है वाइरस यानि विसाड़ सुवरों को मानो रिहायसी छेतर से दूर रखना आवश्यक है जापानी इंसे फ्लाइटिस के उनमूलन में जापानी इंसे फ्लाइटिस के उनमूलन में सरीर में लोहे की कमी से होता है रक्त छीड़ता रक्त छीड़ता नामक विमारी हो जाती है अगला कुशन है सरीर के अंदर लोह की कमी से उत्पन होने वाला रोग है रक्त हीनता वह रोग जिसे इंटीबायोटिक्स द्वारा ठीक नहीं किया जा सकता मीजल्स यानि सूचन रोग यकरत का सूचन रोग ओरल सब मियूकस ओरल शब मियूकस फाइबरो शिस बीमारी का कारण है यह दोस्तों तमाखो यकरत गुट खा पीलिया से दुस्प्रवावित होता है ये होता है दोस्तों यकरत यानि लिवर मम्स कालरा तपेदिक पीलिया में से सबसे कम संक्रमित है पीलिया कवन है दोस्तों पीलिया अगला कुशन है कवक के कारण होता है तुचा का प्रदाह रोग तुचा का प्रदाह रोग प्रत्यू प्रत्यू जर्ता वर्दान्दता एड्स गंजापन में से कवक जनित रोग है गंजापन कौन सा है दोस्तों गंजापन अगला कुश्चन है संकर्मण बिमारी है एड्स छोटी माता गल्सुआ ये संकर्मण बिमारी है ये छोटी माता गलसुआ एडस ये वाइरस से फैलते हैं अगला कुशन है इस्तिरियों की तूलना में पुरूस वर्णांता से पीडित हो सकते हैं क्योंकि उनमें केवल एक यक्स क्रोमोसोम होता है कथन चेचक स्मॉल पॉक्स बिसान वाइरस द्वारा होता है कारण मरीज को प्रथक बिस्तर पर रखना चाहिए कथन और कारण दोनों सत्य हैं और कथन कारण की आवधारना भी करता है इम्यूनोलोजी का जनक है एडवर्ड जेनर एक वर्णांद पुरूस एक सामान महिला से विवा करता है तो वर्णांद ता के लच्छन उत्पन होंगे यानि पुत्रियों के पुत्रों में अगला कुशन है अनवानशिक बिकारों के संदर्व में निमलिखित पर विचार कीजिए एक महिला वर्णांद है पर उसका पती वर्णांद नहीं है इनके पुत्र और एक पुत्री है इस संदर में जिस कथन से सही होने की सरवादिक संभावना है वा है पुत्र वर्लांद है किन्त पुत्री वर्लांद नहीं होगी रही अगला कुशन है कियोंकि पुत्र में एक ही यक्स होता है और महिलाव में यक्स एक्स गुर्स उतर होते हैं तो इसमें दोनों होते हैं तो एक पुत्री जो है वर्लांद नहीं होगी पुत्र एक ही है तो ये प्रभावित हो जाएगा तो ये ये दोस्तों वर्लांध हो जाएगा अगला कुछन है एक वर्लांध यानि color blindness पुरूस का विवा एक निस्तरी सामान स्तरी से होता है जिसके माता पिता की द्रश्ट भी सामान थी उसके बच्चों की सम्भावना है या यानी मुर्गियों से ये मुर्गियों से संच बन Knowledge है मुर्गियों से में रिंक स्रोग होता ये वितामिन डी की कमी की कारण अगला कुश्चन है दच्छ चै का मुख कारण है मुख के भीतर होने वाले जिवान वा कार्वोहाटेट के खाद कणों के मद अंतर व्योहार अगला कुशन है दंत चै का कारण है ये है दोस्तों बैक्टीरियल संकरमड छिछले हैंड पंप से पानी पीने वाले लोगों को संभावना है हैजा टाइफाइड और तथा कमला से पीडित होने की चेचक मलेरिया हैजा तपेदिक में से जल जनित रोग है हैजा है जल के कारण फैलता है टाइफाइड ता कालरा विशिष्ट उधारण है जल जनन रोगों से टाइफाइड हैपेटाइटिस भी पीलिया और हैजा रोगों में शिवा जो पानी के प्रदोसन की वज़े से नहीं होता है हैपेटाइटिस भी आ सुरच्छित पेजल और स्वच्छता की कमी के कारण विख्षित देशों में प्रचलित तीन संचारी रोग हैं ये हैं दोस्तों मलेरिया तीबर प्रवाहिका और सिष्टो सोमारू गाता बी सी जी का ठीका लगाया जाता है या च्यानी टीबर कुलोशिस में टीवी में बी सी जी का ठीका नौजाद सिस को लगाया जाता है जन्म के तुरंत वाद ब्राइड्स रोग प्रभावित करता है गुर्दे को फुस फुस धुली मेता नियूमो को नियोशिस से वे सर्मिक रोग ग्रस्थ होते हैं जो मुखता कारे करते हैं कोईले की खानों में गलती से रामू किसी इंजक्षन को अधिक मात्रा में लगा देता है जिसके कारण उसे एठन मिरिगी और बेहोस सी हो जाती अता है कुछ समय पस्चात उसकी मृत्त हो जाती उसका कारण क्या है रक्त में और सामान सरकरा सांदरता अगला कोशन है फुट एवं माउथ रोग इन्थ्रेक्स ब्लैक क्वार्टर काउफ पाक्स दुधारू पस्वों की उप्रुक्त बिमारियों में से संकर्मनी है एक दो तीन चारो अगला कोशन है मैड काउ रोग का कारक है ये है दोस्तों प्रायसं ने भिशु के कुछ भागों में विद्दिमान पस्वों यों फुट एपंड माउथ रोग होता है विसाड़ों के कारण foot and mouth रोग दोस्तों होता है विसाड़ों के कारण foot और mouth रोग मुख्टा पाया जाता है मवेसी भेंड सुवर और बकरियों में वर्स 2015 को पसुव में होने वाली जिस विमारी के लिए चिन्हित किया गया है वो है ये हैं दोस्तों render pest render pest अगला question है कुष्ट रोग उत्पन किया जाता है जिवाड़ों दोरा थैले सीमिया के रोगी में सरीर संसलिसन की छमता नहीं होती है हीमोगलोविन के कारण थैले सीमिया एक वनसा अनुगत विमारी है जो प्रभावित करती है ये प्रभावित करती है खुन को अगला question है इंटर फेराउन का प्रियोग किया जाता है कैंसन यंतरण के लिए किसके लिए कैंसन यंतरण के लिए अगला question है वर्स 2003 में जब लेंडर पेस के मस्तिस्क में एक समस्या पाई गई तो उन्हें टेनिस कोट छोड़ने के लिए बाद होना पड़ा था वह समस्या थी एक सिस्ट एक सिस्ट समस्या थी आतर जवार का कारण होता है जिवाण यानि बैक्टीरिया अगला question है वह बिमारी जिसमें उच मात्रा में रक्त में यूरिक अमल प्रधान रूप में पाया जाता है गठिया यानि गाउट मध में पोलियो और काली खांसी चेचक में से वह वैक्सीन द्वारा नियंतित नहीं किया जा सकता मध में रोग वैक्सीन के द्वारा नियंतित नहीं किया जा सकता रक्त में सरकरा का उच्च स्थर रक्त में सरकरा का निमने स्थर रक्त में इंसुलीन की निम्न मात्रा, रक्त में इंसुलीन की अधिक मात्रा, उपरिक्त में से कौन से, मधमें से सम्बंदित है, जो प्राउडों का एक सामान रोग है, ये है दोस्तों, एक और तीन, कौन से हैं दोस्तों, एक और तीन, अगला कुशन है, वह अंग जिसकी अग्नियाश्य मदमे के रोगी को रक्त सरकरा का आईस्तर सामान ने बनाये रखने में लाब पहुचाते हैं ये पहुचाते हैं दोस्तों मेथी के वीज कौन से मेथी के वीज अगला कुशन है ब्रिटिस अनुसंधानों द्वारा उत्गाटित किया गया है कि करी पत्ता भार का देशज और फार्मा स्यूटिकल कंपनियों के लिए कई अरव डॉलर के उत्पादन की छमता रखता है वह रोग जिसके इलाज के लिए करी पत्ता का दावा किया जाता है यानि मदमे यानि डाइवरटीज मदमे के उपचार हेथ प्रियुक्त हार्मोन इंसुलीन का आव रक्त इस्तराओ क्या है दोस्तों रक्त इस्तराओ कि एम फाइसी मिया एक ऐसी ब्यद्धी है जो पर्रया ब्रण प्रदोशन द्वारा होती है और इसमें प्रवावित मानव अंग है फुस फुस फेफडे वाहिका के आंत्रिक द्वार का संकीन होता है यह संकीन होता है दो और वाहिका के अंत्रिक द्वारा संक्रिन होना सही है, रक्त और आक्सिजन की अप्रियावत पूर्थ सही है, हिर्दया धमनियों में रक्त के ठक्कों का पहुचना सही है, यानि उप्रिक्त में से चारो कथन सही है, अगला कुशन है, इंस्पिरीन के संबंद में सत्य कथन कुरोनवी धमनी बाइपास सरजरी में जो रक्त वाही का ग्राफ्ट हेत प्रियोग में लाई जाती है वो है यह दोस्तों छाती के अंदर से मेमोरी धमनी यानि मेमोरी आटरी या हाथ से रेडियल धमनी या पायर से सिफनस वेन अगला कोशन है अस्टाल में कैथ लैव होगी काडियो लौजी विभाग में अगला कोशन है भारत में आज रोग निवारणकार के लिए जिस पोसड हिंता इस्थित को परम अगरता देना अवश्यक है वा है जीरोब थैल्मिया अगला कोशन है मनुस में एफला टॉक्सीन खाद विसाक्तन द्वारा सामाननिता प्रभावित होता है ये होता है दोस्तों लीवर यानि यक्रत वर्ड फ्लु विसाड हो है ये दोस्तों यच 5N1 यच 5N1 बुलु वर्ड का कारक है यच 5N1 विस सुमारी यच फाई यणवन इन फ्लुंजा को कहते हैं बर्ड फ्लू क्या कहा जाता है यच वान यणवन बिसाड का प्राया समाचारों में जिस बीमारी के संदर में उलेक किया जाता है वो है स्वाइन फ्लो क्या है दोस्तों स्वाइन फ्लो इवोला वाइरस इवोला रक्त स्तरावी वुखार है वुखार जीवी सांखे की पहँचान उंगली छापन और आईरिस स्कैन क्लोनिंग अनुवांसे की विक्रत प्रतिक्रत डियने और फिंगर प्रिंट स्पैत्रक या अपर अफरीका में पाए गया है इबोला वाइरस इबोला वाइरस का special सफनी नांग रखना और बाजरा अरगटि ने कि सही सुमीलित करना है फसल और विमारी बाजरा हरित बॉल मटर बुकनी और चना उक्ठा अगला कोशन है मक्का में सपेद कली होती है जिंक तत्त की कमी से मक्का की पत्यों के सीर्स का सपेद होना अशूचक है जड़यन की कमी का सहज प्राणि का परीवर्धन होता है प्राणि की स्वपोशी किरिया पाइरीलिया कीट है ये गण्य का सपेद किट एव महात्पोर्ड कवक रोग है यानि शर्सों का ये किसका है दोस्तों शर्सों का अगला कोशन है गेहुं पर पाए जाने वाला दो प्रमुक कवक रोग हैं कालाकिट और इस्मट करनाल बंट रोग है गेहुं फसल का धान का टुंगरो विशान प्रसारित होता है हरी पत्यों के फुद के द्वरा आलो में ब्लैक हर्ट का कारक है आक्सीजन की कमी होना भिंडी में पीत वरंड सिरा की विमारी होती है सपेद मक्षी शे यलो वेन मोजेक गंभीर विमारी है भिंडी की कलाय खंज होता है खेसरी दाल के अधिक मात्रा में खाने शे अवसद वित्रण में काम आने वाली खाली संपुट ब्लैंक कैपसूल्स बने होते हैं ये माड के माड ये आज का लास्ट कुर्शन था दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें दोस्तों को सेर करें ताकि मैं जो भी वीडियो अप्लोड क अब लोगों तक पहुंच जाए अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जय हिन दोस्तों